हेलो फ्रेंड्स, अगर आप एक स्टार्टअप हैं या फिर एज ए मेडिकल रैप काम कर रहे हैं, तो अगर आपको अपने कस्टमर से रिलेशनशिप बनाना है, मींस डॉक्टर की बात करें या फिर मैं बात करूं मेडिकल स्टोर की, तो उसमें सबसे अच्छे तरीके से आप कैसे बिजनेस जनरेट करेंगे, कैसे रिलेशनशिप बनाएंगे। ठीक है, रिलेशनशिप बनाने के बहुत सारे फैक्टर हो सकते हैं, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन इतना मैं जरूर करूँगा कहूँगा कि अगर आप रिलेशनशिप डेवलप कर लेते हैं, एक अच्छा रिलेशनशिप बना लेते हैं, भले आपको बहुत कुछ आता हो या ना आता हो, बट अपने जो बिजनेस है ना उसको बूस्ट कर सकते हो, अपने प्रिस्क्रिप्शन को बूस्ट कर सकते हो, अपने पीओबी को बूस्ट कर सकते हो। सारे स्किल को एक साइड रख दो, रिलेशनशिप जो है पहले नंबर पे आता है। रिलेशनशिप बनाने के लिए आप कंसिस्टेंसी रख सकते हो, कॉल में आप डॉक्टर्स के हैबिट के बारे में जान सकते हो या कस्टमर के नीड को आइडेंटिफाई कर सकते हो, राइट। तो ये सबसे पहले आता है। दूसरे नंबर पे आता है इनपुट। इनपुट किस तरीके से आप देते हो, कौन कौन से इनपुट देते हैं, तो इनपुट से भी बिजनेस को हम इंक्रीज कर सकते हैं। तीसरा है आपका प्रोडक्ट नॉलेज। प्रोडक्ट नॉलेज अच्छा है, बहुत अच्छी से अच्छे तरीके से अपने ब्रांड को आप रिप्रेजेंट कर पाएंगे, जिससे आपका बिजनेस निकलेगा। चौथा है आपका कस्टमर नॉलेज। कस्टमर नॉलेज होगा तो उसके अकॉर्डिंग चीज़ों, उसके अकॉर्डिंग आप एक्ट कर पाएंगे, और जब उसके अकॉर्डिंग एक्ट कर पाएंगे, डेफिनेट सी बात है आप जो है बिजनेस जनरेट कर पाएंगे या उसके उसके नीड को फुलफिल कर पाएंगे, उसके अकॉर्डिंग बात कर पाएंगे, जिसकी वजह से आपका ट्यूनअप बहुत अच्छी, बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी से ट्यूनअप हो जाता है, राइट। तो ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट की बात करूँ तो वो है कंपिटिटर एनालिसिस। आपका कंपिटिटर क्या कर रहा है, क्या दे रहा है, कैसे एक्ट कर रहा है, ये सब चीज़ें भी बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं। अगर आपको बिजनेस जनरेट करना है, चाहे वो डॉक्टर हो चाहे वो केमिस्ट हो, दोनों से मैंने आपको पाँच पाँच पॉइंट बताए हुए हैं। अगर इन पांचों पॉइंट को फॉलो करते हैं, अपने ब्रांड इन्फो को मेंटेन रखते हैं, ब्रांड नॉलेज को मेंटेन रखते हैं, डेफिनेट सी बात है आपको बिजनेस आएगा। अब यहाँ बहुत सारे लोगों को क्वेश्चन ये भी हो सकता है कि सर इतना कुछ तो कर रहे हैं लेकिन रिजल्ट नहीं आ रहा है। तो मैं सच बता दूं, इतना कुछ आप सोच रहे हो कि आप कर रहे हो, लेकिन रियलिटी में ना आप वो सारी चीज़ें नहीं कर रहे हैं। अगर आप ये रियलिटी में सारी चीज़ें कर रहे होंगे, गारंटेड है, हंड्रेड परसेंट है, रिजल्ट आएगा, आपको अच्छा बिजनेस मिलेगा। ठीक है, इनपुट में यहाँ दोनों चीज़, आप इन्वेस्टमेंट एंड इनपुट जो आप सैंपल गिफ्ट वगैरह देते हो, दोनों चीज़ को इंक्लूड कर लीजिएगा। बहुत सारे लोगों का ऐसा भी कहना हो सकता है कि बिना इन्वेस्टमेंट के बिजनेस नहीं आ सकता, लेकिन मेरे फ्रेंड, मेरे भाई, इन्वेस्टमेंट तभी कर पाओगे जब आपके रिलेशन होंगे। रिलेशन बिना रिलेशन के अगर इन्वेस्टमेंट एक्टिविटीज़ किया तो कभी भी रिटर्न नहीं आएगा। इन्वेस्टमेंट करने के लिए, एक्टिविटी करने के लिए भी आपका रिलेशन होना जरूरी है। बहुत सारी कंपनीज, बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि बस जाएंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, धंधा आ जाएगा। इन्वेस्टमेंट कराते हैं, धंधा नहीं आता, उसके बाद परेशान होते रहते हैं, चक्कर काटते रहते हैं, दौड़ते रहते हैं। इन्वेस्टमेंट करने के बाद धंधा तो नहीं आता, लेकिन पेट्रोल में उतना पैसा और ज़्यादा खर्च हो जाता है, राइट। तो ये मैंने चार पांच चीज़ें आपको बताने की कोशिश किया है, इसी को फॉलो करिए, इसी में रम जाइए और भूत बन जाइए। अगर किसी से बिजनेस निकालना है तभी जाके काम होने वाला है आज के कॉम्पिटिटिव टाइम के अंदर। और यस, अगर आप Pharma Startup है, ऑनलाइन की तरफ जरूर ध्यान दिए। एक नहीं पचास बार बोल चुका हूँ, ऑनलाइन बिजनेस को डेवलप करने की कोशिश करिए, या फिर मेरे साथ पर्सनल Consultation, जो मेरा ये नंबर आ रहा है यहाँ पे पर्सनल Consultation मुझसे लेके आप बात कर लीजिए, कैसे हम ऑनलाइन चीज़ों को सेटअप करेंगे, कंपनी कैसे रन होगी, कैसे प्रोडक्ट पोर्टफोलियो को मैनेज किया जाएगा, उसमें मैं आपको गाइड कर दूंगा।
अगर आपकी कंपनी के अंदर सिस्टम नहीं हो तो Pharma Startup tool kit मेरा आता है, उस टूल किट लेकर वहाँ पे आप चीज़ों को सीख सकते हैं कैसे क्या होता है। रिव्यू सारी चीज़ें नहीं आती, रिव्यू कैसे किया जाता है, मीटिंग कैसे किया जाता है, कंपनी की प्लानिंग कैसे किया जाता है, ये सारी चीज़ें होती कैसे की हैं, वो सारा कम सभी चीज़ों का प्रैक्टिकल नॉलेज मैंने अपने वर्कशॉप के अंदर दिया हुआ है। तो वर्कशॉप की भी रिकॉर्डिंग आप लेके देख सकते हैं। उसका कॉस्ट ओनली वन थाउजेंड रुपीज़ है, जिसमें आपको बहुत सारा ढेर सारा भर भर के नॉलेज मिलता है। ठीक है, दो दिन का वर्कशॉप मैंने किया हुआ था जिसमें आपको रिव्यू कैसे किया जाता है, प्लस आप जो है प्लानिंग कैसे बनाएंगे, डिज़ाइनिंग कैसे किया जाता है, वो सब चीज़ें आपको सीखने को मौका मिलता है। क्योंकि बिना प्लानिंग किए हुए कंपनी रन नहीं हो सकती और जब तक करते रहोगे तब तक वही है कि छोटी छोटा धंधा होता रहेगा, बड़ा कभी नहीं कर पाओगे, बड़ा बिना प्लानिंग के नहीं होगा।